जनक जी को सीता जी की प्राप्ति होती है तो वो इतने खुश हो जाते हैं कि सीता जी की वजह से ही हमें Ram जी मिले हैं। और वो कह रहे हैं कि सीता जी के कृपा से पैनी मेहमान है, पैनी दामाद है। तो इस भजन में यही है। <clears throat> और कैसे मिथिलावासी कितने खुश हो जाते हैं, इवन देवता लोग भी फूल बरसा रहे हैं। आज मिथिला नगरी या निहाल सखिया, आज मिथिला नगरी या निहाल सखिया। चारों दूल्हा सज के आ रहे हैं। आज मिथिला नगरी या निहाल सखिया, चारों हो चारों दूल्हा में बड़ा का कमाल सखिया, चारों दूल्हा में बड़ा का कमाल सखिया। कमाल सखिया हो कमाल सखिया, कमाल सखिया हो कमाल सखिया। आज मिथिला नगरी या निहाल सखिया। गगन मगन आज मगन धरती आहे, गगन मगन आज मगन धरती आहे। देखी देखी दुल्हा के सांवरी सूरती आहे, देखी देखी दुल्हा के सांवरी सूरती आहे। और अंतिम पंक्ति पे ध्यान दीजिए कि सखी है बाल वृद्ध नर नारी, बालक वृद्ध और नर नारी। सखी है बाल वृद्ध नर नारी सब बेहाल सखिया, सखी है बाल वृद्ध नर नारी सब बेहाल सखिया। चारों दुल्हा में बड़ा का कमाल सखिया, आजू मिथिला नगरिया निहाल सखिया।
और Ram ji हमारे खूब सांवले सलोने सुंदर से और सीता जी गोरी सी, ये जोड़ी बहुत ही सुंदर लग रहा है। सांवर सांवर गोरे गोरे जोड़िया महान है, सांवर सांवर गोरे गोरे जोड़िया महान है। सीता जी के कृपा से पहली दामाद है, सीता जी के कृपा से पहली दामाद है। सखी है लाल चंदन शोभे उनकर भाल सखिया, सखी है लाल चंदन शोभे उनकर भाल सखिया, चारों दुल्हा में बड़का कमाल सखिया। कमाल सखिया हे कमाल सखिया, कमाल सखिया हे कमाल सखिया, चारों दुल्हा में बड़का कमाल सखिया। और हमारे यहाँ परिछावन की परंपरा है। अब जब दूल्हा आंगन में आते हैं तो लोढ़ा से परिछते हैं और जो सासू माँ होती है वो आँख में काजल लगाती है, पान खिलाती है, तो उसका दृश्य है। नैना कजरवा शोभे अलके घुंघराली काली, नैना कजरवा शोभे अलके घुंघराली काली। कनवा में कुंडल शोभे होठवा पे पान के लाली, कनवा में कुंडल शोभे होठवा पे पान के लाली। सखी हे लीलरा पर शोभे लाल चंदन दुल्हा के, सखी हे लीलरा पर शोभे लाल चंदन दुल्हा के। सखी हे आरती उतारो रघुनंदन दुल्हा के, आज मिथिला नगरिया निहाल। चारों हो चारों दुल्हा में बड़का कमाल सखिया, चारों दुल्हा में बड़का कमाल सखिया, चारों दुल्हा में बड़का कमाल सखिया।